हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं मैट्रिसेस का एग्जाम्पल नंबर फोर देखते हैं क्या है। हमें यहाँ पे टू मैट्रिसेस दे रखी हैं बच्चों, एक लेफ्ट हैंड साइड दे रखी है, एक राइट हैंड साइड। यहां से हमें क्या करना है, find the values of A B C X Y Z. हमें इन सिक्स वेरिएबल्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। अब वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हमें करना क्या है, ध्यान से सुनो। ये मैट्रिक्स इक्वल टू इस मैट्रिक्स के दे रखी है, यहाँ पे जो सिंबल दे रखा है ना बीच में, वो ध्यान से देख लो बस। इक्वेलिटी का दे रखा है, इक्वेलिटी मतलब ये मैट्रिक्स इस मैट्रिक्स के इक्वल दे रखी है। तो हम क्या करेंगे, कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट को कंपेयर करके देख लेंगे। कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट का मतलब क्या है, जो जिस पोजीशन पे है उसी पोजीशन के एलिमेंट से उसको कंपेयर किया जाएगा और दोनों को इक्वल पुट किया जाएगा, तभी ये मैट्रिक्स इक्वल हो सकती है। तो यहां पे फर्स्ट एलिमेंट क्या है हमारा, x plus three equal to किसके है हमारा यहाँ पे जीरो के। यहां से x की वैल्यू निकालो, थ्री को इस साइड लेके गए माइनस थ्री, तो एक वेरिएबल की वैल्यू आपने फाइंड आउट कर ली। फिर अगले पे चलो, यहां भी वेरिएबल है, ये क्या है z plus four, second element हो तो सेकंड के साथ कंपेयर, इक्वल टू सिक्स, तो z is equal to six minus four और z is equal to क्या आ गया, टू आ गया। फिर यहां चलो, यहां पे भी वेरिएबल है, क्या है two y minus seven is equal to क्या है three y minus two. Same पूरे के पूरे एलिमेंट को उठा के कंपेयर करेंगे हम यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करो, टू वाई को इस तरफ ले जाओ, माइनस टू को इस तरफ था, यहाँ पे minus seven plus two is equal to three y minus two y. तो यहाँ पे माइनस सेवन प्लस टू क्या हो गया, minus five is equal to three y में से टू वाई गया तो वाई, तो वाई इज इक्वल टू क्या आ गया, माइनस फाइव, ये आ गया भाई। आगे देखते हैं, minus six equal to minus six है, ठीक चल रहा है भाई हमारा काम। अब यहाँ पे देखो a minus one is equal to किसके हो जाएगा, माइनस थ्री के। A equal to minus three, minus one को इस तरफ लेके गए प्लस वन, तो a is equal to क्या आ गया, माइनस थ्री में से वन गया तो माइनस का टू आ गया, ये आ गया हमारे पास। क्लियर। आगे चलो भाई, यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे टू सी प्लस टू है, two c plus two equal to zero. तो यहां से c की वैल्यू निकालनी है तो two c is equal to two को इस तरफ लेके गए minus two, c is equal to क्या हो गया, minus two by two, two से टू कट गया तो माइनस वन आ गया, c इक्वल टू क्या आ गया, माइनस वन, ये आ गया भाई। क्लियर है। आगे चलो, इसको कंपेयर कर लो, b minus three is equal to two b minus two b plus four. अब यहां पे देखो हमें b की वैल्यू निकालनी है, इस b को उस तरफ ले जाओ, कांस्टेंट को इधर ले आओ, minus three plus four is equal to two b minus b, ये क्या हो गया, सॉरी ये इस तरफ आएगा माइनस फोर, माइनस फोर और माइनस थ्री माइनस का seven is equal to two b में से बी गया बी, तो बी की वैल्यू क्या आ गई, माइनस सेवन। तो इस तरीके से हमने क्या करना है, अपनी सारे के सारे वेरिएबल्स की वैल्यू को फाइंड आउट कर लेना है। बस आ गया ना समझ में किस तरीके से करना है। कोई भी दिक्कत किसी प्रकार की लगे तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर जरूर कीजिए। Thank you students for your love and support for your channel Nexa Classes.